तो दोस्तों आ गया है फाइनली आज comparison Amazfit GTS 2 Mini जो कि अंडर 7000 में नंबर वन स्मार्ट वॉच है, उसको हम कंपेयर करेंगे Colorfit Ultra जो कि एमोलेड के साथ और कनेक्टेड जीपीएस के साथ लॉन्च हुई है, साथ में जो है Dizo Watch R। तो तीनों ही एमोलेड वाली वॉचेज हैं, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के साथ है, स्ट्रॉन्ग बिल्ड के साथ आती है। तो देखेंगे तीनों में से कौन सी वॉच लेना आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। क्या ये दोनों वॉचेज जो हैं हमारी नई वॉचेज जो हैं, क्या ये GTS2 Mini को टक्कर दे पाएंगी? नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है महेश और स्वागत है आप सबका एक बार फिर से अपने चैनल Mahi The Techie पर। अगर यार अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर दो, फटाफट से 20 के सब्सक्राइबर्स मेरे खत्म करवा दो यार। वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर करना तो बिल्कुल भी मत भूलो। So let's start with the video. Colorfit Ultra 2 की बात करते हैं तो इसके अंदर आपको 1.78 इंचेस की एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलती है। स्टेनलेस स्टील की इसमें मजबूत बॉडी देखने को मिल जाती है। बैक जो है इसकी भी ग्लास की बनी है। स्ट्रैप इसमें भी हमें 22 mm का सिलिकॉन का थोड़ा सा हार्ड हमें देखने को मिलता है। GTS2 Mini की बात करें तो इसके अंदर हमको 1.55 इंचेस की एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलती है। बिल्ड इसकी भी जो है मेटल की है, एल्यूमिनियम की बनी हुई है। बैक जो है इसकी भी ग्लास की है और 20 mm का सिलिकॉन का स्ट्रैप इसमें देखने को मिलता है। तो अगर Dizo R की बात करते हैं तो 1.30 इंचेस की एमोलेड स्क्रीन इसमें देखने को मिल जाती है। फुल मेटल बॉडी है इसकी। बैक जो है इसकी ग्लास की है, 22 mm का सिलिकॉन का स्ट्रैप इसमें देखने को मिल जाता है।
मेटल बॉडी होने की वजह से Dizo R का वेट है 44 ग्राम्स।
Dizo Watch R जो है सारी रिस्ट पर आपको सूट करेगी, छोटी रिस्ट हो चाहे बड़ी रिस्ट हो, इसका डायल काफ़ी आइडियल साइज का है। उसके बाद Raise wrist to wakeup के रिस्पॉन्स की बात करें तो वो भी इसका काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। एक सेकंड के टाइम में इसकी स्क्रीन ऑन हो जाती है।
इन तीनों वॉचेज में सबसे भारी अल्ट्रा 2 है 54 ग्राम्स।
Colorfit Ultra की बात करते हैं तो ये तो और भी ज़्यादा प्रीमियम लुक के साथ आती है। डायल इसका थोड़ा बड़ा है, छोटी रिस्ट पर ये बड़ी लग सकती है। Raise wrist to wakeup का रिस्पॉन्स इसका भी हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है।
मिनी सबसे लाइट वेट है, जस्ट 31 ग्राम्स इसका वेट है।
मिनी की बात करते हैं तो इसका डायल छोटा है, तो इसके जो बहुत सारे रिटर्न हुए उसमें लोगों का रीज़न यही था कि यार डायल छोटा है तो बड़ी रिस्ट वालों पे ये सूट नहीं करती है इतनी। मीडियम और स्मॉल रिस्ट के लिए काफ़ी अच्छी है, खास करके फीमेल्स के लिए। Raise wrist to wakeup का रिस्पॉन्स इसका भी ज़बरदस्त है।
Dizo R में आपको activity data, heart rate monitor, SPO2, sleep tracker, workout mode, alarm clock, alarm भी आप जो है वॉच के अंदर ही सेट कर सकते हैं। वेदर अपडेट्स हैं, स्टॉप वॉच मिल जाता है, timer, music control, camera control, breathe mode, female cycle tracker भी ऐड हो चुका है। और आप सेटिंग्स में जाते हैं तो आप Watch Faces की सेटिंग कर सकते हैं। स्क्रीन आउट टाइम जो है इसमें लगभग 25 सेकंड का देखने को मिल जाता है, कहीं कहीं लैग आ जाता है यूआई में। दो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के Watch Faces हैं, मेन्यू स्टाइल इसमें से दो हैं, वाइब्रेशन को कंट्रोल कर सकते हैं, तो काफ़ी काम के फीचर दिए गए हैं। बाकी होम स्क्रीन पे जो है आपको पावर सेवर का भी ऑप्शन मिल जाता है। अल्ट्रा टू के अंदर आपको भी पावर सेवर मोड का ऑप्शन मिल जाता है। उसके अलावा बटन दबा के आप नॉइस हेल्थ में जाके आपका स्ट्रेस मॉनिटर, SPO2 वगैरह सब देखने को मिलता है। तो स्ट्रेस मॉनिटर Dizo R में नहीं है। उसके अलावा alarm clock, stop watch, world clock भी जो है वो Dizo R में नहीं है, मिनी में मिल जाती है। वेदर अपडेट्स हैं, ब्रीथ मोड तीनों वॉचेस में हमारा रिमाइंडर्स मिल जाते हैं, music controller, watch faces, stock market option जो किसी वॉच में नहीं है, कैलकुलेटर इसमें एक्स्ट्रा देखने को मिला तो किसी वॉच में नहीं है, फ्लैश लाइट सेटिंग्स में जाके आप ब्राइटनेस की एडजस्टमेंट कर सकते हैं, वाइब्रेशन एडजस्ट कर सकते हैं, Raise wrist to wakeup का तीस सेकंड का टाइम आप लगा सकते हैं। मिनी में ये सबसे कम है पंद्रह सेकंड का। मिनी के अंदर आपको PI enabled health tracking system देखने को मिलता है। उसके अलावा workout, workout history, SPO2, stress monitor, breathe mode, female cycle tracker, alarm settings हो गई। उसके अंदर आपको वॉइस असिस्टेंस देखने को मिलता है अलेक्सा का, स्टॉप वॉच, पोमोडोरो क्लॉक है, वर्ल्ड क्लॉक है, कंपास, एयर प्रेशर मॉनिटर और एल्टीट्यूड मीटर देखने को मिलता है, जो इस रेंज की किसी वॉच में अवेलेबल नहीं है जीटीएस को छोड़ के। कैमरा कंट्रोलर है, फाइंड माई फोन का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। उसके अलावा आपको स्क्रीन वॉच फेस कर सकते हैं, ऑटो स्क्रीन ऑफ का टाइम सेट कर सकते हैं पंद्रह सेकंड है। स्क्रीन लॉक की सेटिंग आप कर सकते हैं, उसको शेड्यूल कर सकते हैं। रेज टू वेकअप का नोटिफिकेशन के टाइम पे लाइट जलनी चाहिए, नहीं जलनी चाहिए। प्रेफरेंसेस में आप अपने शॉर्टकट ऐप्स लगा सकते हैं, वाइब्रेशन को, टाइम फॉर्मेट को, तो वॉच के अंदर ही सब कुछ कर सकते हैं। ऐप में जाने की बहुत कम जरूरत पड़ती है इसमें।
तो अगर सरफेस के हार्ट रेट मॉनिटर की बात करें तो ये तीनों ही वॉचेस जो है, सबसे पहले Dizo R ने मना किया, उसके बाद जो मिनी ने मना कर दिया और उसके बाद जो है Colorfit Ultra 2 ने मना किया है। तो तीनों ही वॉचेस सरफेस का हार्ट रेट मॉनिटर नहीं करती। Accuracy की बात करें तो देखिए Dizo R की हार्ट रेट की Accuracy काफ़ी अच्छी है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट जो है ऑक्सीमीटर जिसकी रीडिंग मैच हो जाती है, लेकिन SPO2 की इसकी Accuracy काफ़ी हिली हुई है। हमने कई बार टेस्ट किया है और कई इसकी जो इनकंसिस्टेंसी आती है SPO2 की Accuracy में। अल्ट्रा 2 की बात करें तो इसकी हार्ट रेट की Accuracy काफ़ी ज़बरदस्त है और उसके साथ साथ इसके जो SPO2 की रीडिंग्स हैं वो भी काफ़ी अच्छी निकल कर आती हैं। तो Accuracy में अल्ट्रा 2 ने काफ़ी अच्छा काम किया। फिर मिनी की बात करते हैं तो मिनी की देखिए आप हार्ट रेट की Accuracy काफ़ी अच्छी है। इसमें जो हार्ट रेट मॉनिटर है आप जब प्रेस करेंगे तो एक ही बार करेगा और SPO2 के साथ भी है, तो दोनों की रीडिंग इसकी काफ़ी ज़बरदस्त है। Outdoor visibility की बात करें तो डीजो में आपको 550 निट्स और GTS2 Mini में 450 निट्स की ब्राइटनेस देखने को मिलती है। अल्ट्रा 2 की मेंशन नहीं है लेकिन वो भी काफ़ी ज़बरदस्त है। तीनों की Outdoor visibility काफ़ी अच्छी है, आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली। Dust एंड Water Resistance की बात करें तो GTS2 Mini और Dizo R 580 में तो स्विमिंग के लिए आइडल है 50 मीटर तक गहरे पानी में, जबकि अल्ट्रा 2 जो है वो सिर्फ IP68, तो डेढ़ मीटर तक गहरे पानी में ही आप इसको लेके जा सकते हैं। हैवी रेन्स एंड स्प्लैशेस से आपको इसको बचा के रखना पड़ेगा।
स्पोर्ट्स मोड की बात करें डीजो आर में आपको 110 प्लस स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलते हैं। वॉच के अंदर थोड़े कम ही होते हैं, तो आपको एप्लीकेशन में जाके आप ये पुश स्पोर्ट का बटन दबाएंगे किसी भी वर्कआउट को सेलेक्ट करके तो आपकी वॉच में लग जाएगा। उसके अलावा ना ही इसमें कनेक्टेड जीपीएस है, ना ही बिल्ट इन जीपीएस है। आप जैसे ही वर्कआउट को स्टार्ट करते हैं तो वो शुरू ही हो जाता है। इसमें कोई कस्टमाइजेशन वगैरह करने का भी ऑप्शन नहीं देखने को मिलता। अल्ट्रा 2 के अंदर आपको 60 प्लस स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाते हैं। इसमें कनेक्टेड जीपीएस का सपोर्ट आउटडोर साइकिलिंग और आउटडोर रनिंग में देखने को मिलता है। समझ नहीं आ रहा उन्होंने वॉकिंग में क्यों नहीं दिया। इसमें आप वर्कआउट को थोड़ा बहुत जो है कस्टमाइजेशन भी कर सकते हैं स्टार्ट करने से पहले, तो ये चीज़ मुझे इसमें काफ़ी अच्छी लगी। GTS2 Mini में आपको 70 प्लस स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाते हैं। हर कैटेगरी के स्पोर्ट्स मोड है और इनको कैटेगरी वाइज डाल दिया गया है ताकि आपको ढूंढने में आसानी हो। उसके अलावा इसके अंदर बिल्ट इन जीपीएस का सपोर्ट देखने को मिलता है। गोल्स को भी जो है आप कस्टमाइज कर सकते हैं स्टार्ट करने से पहले। उसके अलावा इसके अंदर आपको स्क्रीन पे आपको क्या डेटा दिखाना है, किस सीक्वेंस में दिखाना है, वो चीज़ भी आप कस्टमाइज कर सकते हैं। Accuracy की बात करें, देखिए मैं जब 500 स्टेप चला तो मिनी ने 487 कैप्चर किए, अल्ट्रा ने 493 और डीजो ने 478। डिस्टेंस ने मिनी में 0.30, अल्ट्रा में 0.33 एंड डीजो में 0.40। एक बार फिर से 500 स्टेप चला तो मिनी ने 481, अल्ट्रा 2 ने भी 481 और डीजो ने 468 कैप्चर किए। डिस्टेंस मिनी ने 0.33, अल्ट्रा ने 0.32 और डीजो ने 0.39। एप्लीकेशन की अगर बात करें तो देखिए आउटडोर रनिंग में रूट देखने को मिल जाता है नॉइस फिट ऐप में, और जैप में आपको सारे आउटडोर वर्कआउट्स में रूट मैप देखने को मिलता है। लेकिन डीजो में अभी भी वही इशूज देखने को मिल रहे हैं। बीच में एप्लीकेशन ठीक हो गई थी, लेकिन आज जो वर्कआउट 3-4 वर्कआउट के सिर्फ एक का ही डेटा एप्लीकेशन के साथ सिंक हुआ है। और ओवरऑल जो है मिनी की और अल्ट्रा 2 की Accuracy काफ़ी अच्छी निकल के आई है।
Watch Faces की बात करें दोस्तों तो डीजो आर के अंदर आपको 150 से ज़्यादा वॉच फेस देखने को मिल जाते हैं। इसमें कोई एडिटेबल वॉच फेस या एनिमेटेड मुझे तो नहीं देखने को मिला, अगर आपको मिले तो मुझे भी बता देना। और सारे के सारे वॉच फेस अच्छे लगते हैं। कस्टमाइज वॉच फेस का भी सपोर्ट है जो कि लगाने पर काफ़ी अच्छा लगता है। अल्ट्रा 2 की बात करें तो उसके अंदर भी आपको 100 प्लस Watch Faces देखने को मिल जाते हैं। इसके अंदर लाइव वॉच फेस भी देखने को मिलता है हमको और एनिमेटेड भी। कस्टम वॉच फेस का सपोर्ट यहाँ भी हमें देखने को मिल जाता है और काफ़ी खूबसूरत वॉच फेसेस है इसके भी। मिनी की बात करें तो वॉच फेसेस में मैं इसको इन दोनों वॉचेस से पीछे रखना चाहूँगा। इसके इतने कुछ खास मुझे अट्रैक्टिव वॉच फेसेस नहीं लगे। इसके अंदर आपको 70 प्लस वॉच फेस देखने को मिलते हैं। अच्छी बात यह है कि इसमें 30 प्लस ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के वॉच फेसेस हैं, बाकी दोनों वॉचेस में आपको सिर्फ दो ही ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वाले वॉच फेसेस देखने को मिलते हैं। उसके साथ साथ आप इसमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के वॉच फेस को शेड्यूल भी कर सकते हैं GTS2 Mini के अंदर।
और आप ये तीनों के ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के Watch Faces का Comparison देख सकते हैं। सबसे ज़्यादा ब्राइट जो है GTS2 Mini और अल्ट्रा 2 के निकल के आ रहे हैं। डीजो आर का थोड़ा सा हल्का है।
Sleep Tracker की एक्यूरेसी की बात करें तो देखिए मिनी ने आधा घंटा कम स्लीप कैप्चर करी है, डीजो ने बिल्कुल एक्यूरेट स्लीप कैप्चर करी है और अल्ट्रा 2 ने एक घंटा पहले से ही स्लीप शुरू कर दी थी, तो काफ़ी इनकरेक्ट डेटा यहाँ देखने को मिलता है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं सेकंड डे की, तो सेकंड डे मिनी ने बिल्कुल एक्यूरेट डेटा कैप्चर किया है, जबकि अल्ट्रा 2 ने कैप्चर ही नहीं किया, तो नॉइस फिट की एप्लीकेशन में ऐसे इश्यूज देखने को मिलते रहते हैं। और जबकि डीजो आर का डेटा हद से ज़्यादा इनएक्यूरेट है। तो यहाँ पे सबसे अच्छी स्लीप ट्रैकर की एक्यूरेसी मिनी की ही निकल कर आती है, जिसकी कंसिस्टेंसी काफ़ी अच्छी है।
Incoming Call Notification की बात करें तो आप तीनों ही वॉचेस में कॉल को साइलेंट भी कर सकते हैं और रिजेक्ट भी कर सकते हैं। प्रीसेट क्विक रिप्लाईज का ऑप्शन जो है GTS2 Mini और अल्ट्रा 2 में देखने को मिलता है। लैग तीनों ही वॉचेस में हमें कोई देखने को नहीं मिला है, जैसी कॉल आया है वैसे ही वॉच में दिख गया है।
सबसे बड़े notification GTS2 Mini में देखने को मिलते हैं, तो Amazfit की सारी वॉचेस की ये सबसे खास बात होती है। वहीं डीजो आर ने फिर से निराश किया, फिर से उसमें इशू आने लग गया कि नोटिफिकेशन खुल नहीं रहा है, बड़ा नोटिफिकेशन तो दिख ही नहीं रहा है इसके अंदर, तो पता नहीं ये इशूज कब ठीक होंगे इस वॉच के। अल्ट्रा 2 के अंदर भी काफ़ी बड़ा नोटिफिकेशन हमें देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। उसके अलावा अगर मैं हिंदी लैंग्वेज सपोर्ट की बात करूँ तो तीनों ही वॉचेज में नहीं है, GTS2 Mini में भी नहीं है, डीजो आर में तो इंग्लिश ही नहीं खुल रहा तो हिंदी क्या बताऊँ, और अल्ट्रा 2 में भी हिंदी नहीं दिखता। तीनों ही वॉचेज जो Auto Pairing को भी सपोर्ट करते हैं, जैसे फोन का ब्लूटूथ ऑन किया तो आपको ऐप खोलने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट जो है तीनों वॉचेज जो कनेक्ट हो रही थी। डीजो आर मेरे पहले रिव्यू में जब चेक किया था तो नहीं हो रही थी, लेकिन अब वो भी Auto Pairing हो जाती है, तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है। कनेक्शन का डिस्कनेक्शन का कोई अलर्ट नहीं आता है किसी भी वॉच के अंदर, जब आप ब्लूटूथ से रेंज से बाहर जाते हैं तो वो कोई अलर्ट देखने को नहीं मिलता है।
Battery Backup की बात करते हैं तो मिनी में आपको 220 twenty एम एच की बैटरी देखने को मिलती है, लेकिन इतना एफिशिएंट इसका यूआई है तो आप 4 दिन Battery Backup ले सकते हैं always on display plus twenty four by seven heart rate monitor के साथ। ये दोनों चीज़ें आप बंद करते हैं तो Battery Backup और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। वहीं अल्ट्रा 2 में सिर्फ वन एटी एम एच की बैटरी है जो आपको मैक्सिमम 2 दिन देती है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के साथ में, और Battery Backup बढ़ जाता है जब आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को बंद करते हैं। और डीजो आर में भी यही आपको दिक्कत है, सिर्फ 2 दिन के करीब का Battery Backup आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के साथ देखने को मिलता है, वो बंद करती है आपका Battery Backup जो है 8-10 दिन का बढ़ जाता है, मतलब काफ़ी अच्छा हो जाता है। लेकिन मेरा पॉइंट यही है कि अगर आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले यूज ही नहीं करना तो इन वॉचेस को लेने का फिर फायदा ही क्या हुआ आपका। देखिए मिनी और अल्ट्रा 2 की अगर हम बात करते हैं तो अल्ट्रा 2 का प्राइस लगभग 1500 रुपये कम है। तो अगर आपको बिल्ट इन जीपीएस और एलेक्सा वॉइस असिस्टेंस नहीं चाहिए, साथ ही आपको जैप एप्लीकेशन का ऑसम एक्सपीरियंस भी नहीं चाहिए, तो आप जरूर अल्ट्रा 2 की तरफ जा सकते हैं। ये आपकी बेसिक रिक्वायरमेंट सारी पूरी करेगी। कनेक्टेड जीपीएस भी इसके अंदर देखने को मिलता है, डिस्टेंस की भी डिसेंट एक्यूरेसी है, कोई बहुत ज़्यादा वेग डेटा नहीं आता जैसे हमने डीजो आर में देखा था, बिल्कुल ही अलग टाइप की एक्यूरेसी देखने को मिल रही थी। Watch Faces अच्छे मिल जाएंगे, बिल्ड अच्छी मिल जाएगी, डिस्प्ले अच्छा मिल जाएगा, तो आप जरूर इस पे जा सकते हैं। वरना ये तो नंबर 1 वॉच है ये 7000 रुपये के बीच में GTS2 Mini, ये ले लो और हर एक्सपीरियंस अच्छा उठाओ और टेंशन फ्री हो जाओ। ये तो मैं हमेशा अपने हर वीडियो में कहता हूँ। तो अब बात करते हैं GTS2 Mini और डीजो आर के बारे में। तो देखिए हर स्मार्ट वॉच जो है किसी न किसी सेगमेंट के लिए बनी होती है। GTS2 Mini तो ऑब्वियसली इससे काफ़ी ज़्यादा बेटर है, चाहे फीचर्स ले लो, परफॉर्मेंस ले लो, कुछ भी ले लो।
लेकिन जो डीजो आर है, मैं चाहता था कि किसी ना किसी सेगमेंट को रिकमेंड करूँ, लेकिन जो इसका इशू है जो अब एप्लीकेशन के साथ चल रहा है, मतलब कि इसका जो वर्कआउट का डेटा तीन चार स्पोर्ट्स मोड सेलेक्ट किए थे, इसमें आउटडोर रनिंग, वॉकिंग, सिर्फ एक का ही डेटा जो है सिंक हो पाया एप्लीकेशन के अंदर। मैंने ऑल एक्सरसाइजेस में भी जाके चेक किया, जबकि बीच में एक दो बार जो है डेटा सिंक हो गया था। तो इशूज़ जो है अभी भी इसके ठीक नहीं हो पा रहे हैं। तो अभी फिलहाल मैं इस स्मार्ट वॉच को किसी को भी रिकमेंड नहीं करना चाहूँगा जब तक इसके इशूज़ ठीक नहीं हो जाते। अदरवाइज जिन लोगों को बिल्ट इन जीपीएस नहीं चाहिए, एक नॉर्मल सी वॉच आते हैं एमोलेड स्क्रीन वाली, और सारे इश्यूज अगर इसके रिजॉल्व हो जाते हैं तो ये वॉच भी लेने लायक बन जाती है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको सेलेक्ट करने में जरूर मदद मिलेगी, क्योंकि मेरे से बहुत लोग कंपैरिजन मांगते हैं, वो सोचते हैं कि एमोलेड स्क्रीन आ गया तो मिनी को टक्कर दे देगी, लेकिन मिनी को टक्कर देना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद है, आपको जानने में जरूर मदद मिली होगी इन सारी स्मार्ट वॉचेस के बारे में। मिलेंगे अगले वीडियो में नया रिव्यू नया कंपेरिजन लेके, तब तक के लिए बने रहिए मेरे चैनल पर। Bye bye.